अगर आप एक iPhones user हो, आपको जो आपका data है वो आपकी किसे Android phone में share करना है या फिर Android से data आपको आपने iPhone में share करना है कोई भी आप share कर सकते जैसे कि वीडियो हो गया spray जो फोटोज हो गया अगर आपको contact file भी share करने है कुछ फाइल्स आपको शेयर करने होगी तो आपको मैं आज आप बताऊंगा जिसके दरे से आप जो आपके जो फोटो वीडियो जो फाइल्स रहेंगे वह बहुत ही इसले शेयर कर सकते हो तो उसके लिए आपको क्या करना है जो आपको आइफोन है उसमें आपको एक डाउनलोड करना है तो अभी मैं बताता हूँ तो आपको जाना है अप स्टोर में अप स्टोर में जाने के बाद जो आपको यहाँ पर सर्च करना है सेंड एनिवेर तो आपको जो सेकंड वाला एप दिख रहा है जो send anywhere का ये logo है उसका तो ये app आपको download कर लेना है तो मैं अभी इसको open करता हूँ तो सबसे पहले ऐसे permission के लिए पूचेगा तो आपको पहले इसको जो access है वो provide कर देना है तो अभी मैं कर देता हूँ allow access to all photos तो जो भी आपके जो phone में photos होंगे वो आपको फेच करेगा और जो app में वो सारे देखने मिले गए तो अभी मैं इसको करता हूँ don't allow मुझे notification नहीं चाहिए तो फिर मैं इसको don't allow कर देता हूँ और जो notification है उसको okay कर दिया मैंने तो देख सकते हूँ मेरे जो भी photos है जो भी मेरे वीडियो है contacts जो files रहेंगे यह contact excellent पूछेगा तो इसको भी okay कर दो तो और यहाँ पर देख सकते हो जो files है वो भी आप यहाँ पर देख सकते हूँ मेरे phone में जितने में फाइल है iPhone में तो same process अभी क्या आपको करना है आपका जो Android phone है उसमें भी आपको जाना है आपके app store में तो अभी मैं बताता हूँ आपको app store में जाने के बाद जो अभी आप यह app देख रहें उसको download करना है अभी मैं भी इसको open करता हूँ देखो मैं अभी इसको open किया अभी open होने के बाद आपको same जो access के लिए पूचेगा जो आपके photos यह वो है इसमें पहले आपको जो terms and conditions उसको accept कर देना है जैसे देख सकते हो फिर इसके बाद में करता हो confirm उसके बाद continue कर दो continue करने के बाद तो देख सकते हो अभी जो भी मेरे photos रहेंगे यह जो Android मेरा phone है उसमें आपको सारे जो photos है वो देखने मिलेंगे photos है जो videos रहेंगे जो audio files है जो apps आप नहीं share कर सकते हैं कि apps iOS के अलग होते हैं Android के अलग होते हैं तो apps आपको यहाँ पे share करने का option नहीं मिलेगा और आप share भी नहीं कर सकते हो इसमें contact share करते हो तो सारे यह details जो file रहेंगे वो आप share कर सकते हो तो अभी मैं आपको कुछ data share करके बताता हूँ, अभी मैं छोटे photo select करता हूँ, अभी मैं आपको बताता हूँ कि iOS से आप इसमें कैसे टांस्फर कर सकते हो अभी में बताओ आपको कोई भी फोटो सिलेक्फ करना है तो मैंने यह फोटो सिलेक्फ किया तो अब range यहापको खोलShape सैज भी बता एगा अभी यह got it कर दो यह कुछ अभी option देगा नहीं आप है तो इसको got it ठीक ही यह हो गया अभी आपको क्या करना है जो अभी यह sender phone है यह receiver है अभी यहां से हम photo send कर रहे हैं तो अभी जो android phone है उसमें आना है receive में जैसे आप receive में आऊगे तो आपको यह key के लिए पूचेगा अभी key जो आपको ios में दिख रहे है वह आपको यहां पर enter करनी है यह आप enter भी कर सकते हो यह QR code का option है वह आप scan कर सकते हो तो अभी मैं आपको key जो है वह enter करके बताता हूँ तो अभी key है 348705 receive कर दो that's it आपका जो फोटो है वह receive होना चालो हो जाएगा देख सकते हो अभी मैं जाता हो history में तो जो मेरा photo है वह अलड़ी आ चुका है तो कोई भी within a second यह photo वगरा है वह शेयर कर सकते हो अभी मैं आपको कुछ अगर अभी मैं आपको android से transfer करके बताता हो एक अदर वीडियो देखते हैं कुछ है कर देख सकते हो अभी इसमें एक छोटा वीडियो है कर देखते हैं कोई एक वीडियो है WhatsApp का तो अभी मैं शेयर करता हूँ तो देख सकते हैं मैं सिलेक किया यह send कर अभी यह sender device है मेरा तो यह got it कर देता हूँ अभी हाग पे जो आपका iPhone है उसमें जाना है आपको receive में है तो अभी receive में जाने के बाद आपको सेम अभी key के लिए पूचेगा अभी मैं क्या करता हूँ आपको यहा से QR code scan करके बताता हूँ उसके बाद आपको जो permission है यह camera की आपको आपको यहाँ से अभी इसे सकानकर देता हूँ तो देख सकते हो जो अभी है यह scan हो चुका है अभी scan हो देख सकते हो वो जो वीडियो था यहाँ से यहाँ ट्रांसफ़र हो चुका है तो बस आपको simple step follow करने अगर यहाँ से आप send कर रहे हो iPhone अगर sender device है तो आपको यहाँ पे चानल यह Receive में और जो भी हिश्टर रहेगे आपको यहाँ पे देखने मिलेगी जो भी आपने कुछ डेटा शेयर किया वो सारा आपको यहाँ पे देखने मिलेगगग आप फोटो ज वीडियो जो फायल से वो शेयर कर सकते वश्क यह आपस के लिए काम ने करेगा क्योंकि जो iOS के app different होते Android के app different होते और आपको चाहिए Internet connection या कोई Wi-Fi connection तो अगर यह वीडियो आपको informative लेगे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत बुलना वीडियो को like and share जरूर करना Thanks for watching